हेलो फ्रेंड्स, मेरी channel Seema kitchen and vlogging में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ बैगन Bharwa के बैगन। तो इसके लिए मैंने बैगन ले लिए हैं मीडियम साइज़ के, छोटे भी ले सकते हैं, छोटे नहीं थे तो मैंने मीडियम साइज़ के ले लिए हैं और सभी को धो के और बीच से काट लिया है। और इसके लिए मसाला बनाएंगे। प्याज ले ली, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च सभी को डाल के और मिक्सी में पीस देंगे। और अभी तेल गरम कर लिया है कढ़ाई में डाल के। तेल हल्का गरम हो गया तो बैगन जो काट के रखे थे उनको कढ़ाई में डाल दिया है और थोड़ा पका देंगे। थोड़ा पक जाए तो उलट पलट कर देंगे उनको और थोड़ा देर अच्छे से पका देंगे। थोड़ा नमक भी डाल देंगे कि यह जल्दी पक जाए। तो इस तरह से बैगन को पकाना है और बैगन पक रहे हैं तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं तो सब्ज़ी के लिए। तो यह मैंने जीरा, सौंफ, मेथी इसको भूंज लिया है। थोड़ा थोड़ा तीनों चीज़ को ले लिया था और तवे में या फ्राई पैन में किसी में भी भून सकते हैं। मैंने तवे में भूंज लिया है और यहाँ बैगन भी चलाते जाएंगे। और यहाँ दो तीन प्याज काटी थी मैंने मीडियम साइज़ की, तो वो मिक्सी के जार में डाल दिए और अदरक और हरी मिर्च और लहसुन भी डाल दिया है और जो मसाला भूंज के रखा था वह भी डाल दिया है। और तीन लौंग और चार पांच काली मिर्च भी इसी में डाल देंगे। सभी को डाल के एक साथ पीस देंगे और बारीक पेस्ट बनाना है इसका। और हल्का सा दरदरा पिसा है। और देखिए यह बैगन भी पक गए हैं, इनको भी मैंने पलट दिया है। कढ़ाई को खाली कर लिया, उसी कढ़ाई में अब हम सब्जी बनाएंगे। तो कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल गरम हो जाएगा तो यह मसाला जो पीस के रखा था वह इसमें डालेंगे। तेल गरम हो गया तो जीरा डाल दिया और थोड़ी सी हींग डाल दी और जो प्याज वाला मसाला पीसा था वह मसाला भी इसी कढ़ाई में डाल देंगे और डाल के मसाले को अच्छे से भून लेंगे तेल छोड़ने तक। इस तरह से प्याज का मसाला भून रहा है तब तक हम सूखे मसाले भी ले लेते हैं। धनिया दो चम्मच, हल्दी और लाल मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला, इन सभी को एक प्लेट में रख लेंगे।
और थोड़ा सा अचार का मसाला ले लेंगे, यह ऑप्शनल है, पर अचार मसाला डालने से Bharwa baigan का टेस्ट और अच्छा आता है।
और इसको अब मसाले में डाल देंगे। मसाला देखिए प्याज वाला भुन गया है, अच्छा तेल छोड़ने लगा है। तो यह सूखे मसाले भी इसी में डाल देंगे और इन मसालों को भी अच्छे से भून लेंगे और इसमें अब थोड़ी सी अमचूर पाउडर डाल देंगे। खटाई के लिए अमचूर पाउडर डालिए और आप अगर नहीं डालना है तो स्किप भी कर सकते हैं। और अमचूर पाउडर डालने से बैगन भरमा अच्छे लगते हैं। भरमा की सब्जियों में अमचूर पाउडर ज़रूर डलता है। तो देखिए यह डाल के भून दिया है, इसको भी भून देंगे, फिर इसको बंद कर देंगे। अच्छे से मसाला भुन गया है, हल्का सा ठंडा कर लेंगे मसाले को। और बैगन भी ठंडे हो गए हैं तो बैगन में यह मसाला बीच में भर देंगे इस तरह से और अच्छे से दबा देंगे एक से करके। देखिए इस तरह से मसालों को भरना है बैगन के अंदर। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड और रिलेटिव्स में शेयर करिए और आप भी ज़रूर बनाइए इस तरह से। यह बैगन इस तरह से बनाने से बहुत टेस्टी बैगन बने थे और बहुत अच्छे लग रहे थे। तो देखिए इस तरह से इसको भर देना है, सभी भर जाएंगे पूरे। तो हम एक कढ़ाई रखेंगे, वही कढ़ाई जिसमें मसाला बनाया था, और उसी कढ़ाई में यह बैगन को डाल देंगे। और तेल नहीं डालना है कढ़ाई में, ऐसे ही कढ़ाई में बैगन रख देंगे जो मसाला भर लिए थे बैगन में। तो कढ़ाई में रख के फिर इन बैगन को अच्छे से थोड़ा और पका देंगे और थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है और सभी को डाल के अच्छे से पका देंगे। और आपसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनको thank you. और देखिए यहाँ बैगन बन गए हैं, पक गए हैं, रेडी हो गए हैं। इस तरह से बैगन बनाने से बहुत टेस्टी बैगन बनते हैं, बहुत अच्छे बनते हैं। आप लोग ज़रूर एक बार बनाइए। इस तरह से Bharwa baigan बनाएंगे तो आप एक रोटी की जगह दो रोटी खाएंगे और बहुत टेस्टी बैगन बने थे। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.